तो किसको ऐसा लगता है कि सर में आर भी जी बन जाओंगा तो मुझे बंगला मिलेगा गाड़ी मिलेगी एक्जेटरा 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 तो कोई टेग लाइन की तरह मैं इसको यूज नहीं करना जाता हूं बटा आज अपन लोग एक इंपोर्टन चीज पर बात करना जाते हैं जहां पर मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आप लोगों के अरर भी जो है जो पिछले तीन या साल से जॉब कर रहे है तो उनकी salary increase होके कितनी हुई है तो सबसे पहले अगर अपन लोग बात करें यहाँ पे जो है सबसे पहले अपन लोग एक fresher की बात करें fresher तो नहीं बट इनको एक साल हो गया है RRB में JEE की post पे काम करते हुए तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इनका date of joining जो दिया हुए धनबाद division का यह है 23rd of February 2023 मेरे पास latest salary slip एक fresher की नहीं है बट उनकी है जिनने तब 2023 में January में RRB को जोइन किया था ठीक है तो जैनवरी में इनकी जोइनिंग हुई थी 2023 में और February में इनकी मत की salary slip यहाँ पे इनने डूटी डेज रहे इनके 28 पूरा महिना काम किया और इनकी जो पोस्ट है वो है जूनियर इंजिनियर C&W department में ठीक है सर यहाँ पे भी लिखा हुआ है जैसे जूनियर इंजिनियर C&W under the SSE and he's a trainee so यहाँ पे इनकी जो gross पे लिखा हुआ है वो है 48,852 यह सर salary किस तरीके से बनी उनका जो basic grade पे है वो है 35,400 और उस पे उनको मिल रहा है dearness allowance बच्चा लोग आप लोगों के training के दौरान आप लोगों को basic pay और dearness allowance ही मिलेगा जो अभी बढ़ गया होगा बढ़ तब के समय आप लोगों का net salary था वो था 48,852 यहाँ पे कोई भी deductions नहीं है क्योंकि आप training में हो तो आप लोगों के यहाँ पे कोई भी deductions नहीं हो रहे ठीके तो आप लोग यह expect कर सकते कि आज के समय भी आप लोगों की joining की जो salary होगी वो इससे 3-5,000 जादा हो सकती है कितनी जादा हो सकती है 3-5,000 जादा हो सकती है 2024 अब आप तो 25 में join करोगे पर फाइदा यह रहेगा कि जब आप अपनी training पूरी करोगे तो 2026 में आप लोगों का next pay commission लागू हो जाएगा जैसे अभी जो salary slip बन रही है यह 7th pay commission के इसाब से बन रही है तो तब जो होगा वह एर्थ पे commission वहां पे apply होगा आप लोगों को salary में revision वहां पे देखने को मिलेगा ठीक है तो यह सारी details आप लोगों के salary slip में होती है कि आप लोगों का date of joining भी होता है next increment date भी होता है जैसे next increment date है first of January 2024 आप लोगों की एक साल की service होने पे आप लोगों का यहां पे जैसे दिया गया next increment समझ में आया अब देखें salary slip एक junior engineer की जिनको काम करते करते नियरली चार साल हो चुके है जैसे आप लोगों को just for information में बता हूं कि इनका जो date of joining था वो मैंने वैसे हटा दिया है इंजिनियर टी डिपार्टमेंट में मतलब यहां पे इलेक्रिकल डिपार्टमेंट से टीर डी में इनको पोस्टिंग मिलिए और यहां पर बेसिक पे जैसे लिखा हो वह लिखा हो है 38,700 डीरनेस अलावेंस लिखा हो है 19,350 तो डीए भी बढ़ा है क्योंकि आप लोगों को पता है कि हर साल डीए रिवाइज होता है एड प्रेजेंट अभी मुझे याद नहीं है कि आप लोगों का डीरनेस अलावेंस कितना परसंटेज पे मिल रहा है पर उपर बहुत अत्र डिपेंड गरता है यहाँ पर इनका एचरे है 7740 मतलब यह वाटर्स में नहीं रह रहे है क्योंकि यह इनके सेलरी में आ रहा है अगर वाटर्स में रह रहे होते तो यह आप लोगों का एड नहीं होता उसके बाद आप लोगों का ट्रांसपोर्ट स्कीम में 30 रुपीज कट हुए न्यू पेंशन स्कीम में आपके कट हुए 5805 रुपीज और इंकम टेक्स में कट हुए 1120 रुपीज ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों का ग्रॉस पे हुआ था 79,240 और नेट पे मतलब आपके जो अकाउंट में आएंगे वो आएंगे 72,28 6,955 रुपीज मतलब औस तन 7,000 रुपे रिकवरी है तो बच्छा आप लोगों को यह समझ में आ रहा है कि आप लोग जब जोईन करोगे तब आप लोगों की सेलरी कितनी रहेगी और समय से समय आप लोग काम करते हैं रहोगे आप लोगों को इंक्रिमेंट मिलता जाएग आप लोगों को थोड़ा हद तक आइडिया भी देती है कि आप लोगों को यह समझना है कि एक छोटी सी बात यह है कि गौवर्मेंट में आने के बाद आप लोगों को यह नहीं समझना है कि हमारी सेलरी बहुत जादा बढ़ जाएगी पर आप लोगों के लाइफ में एक स् लिए life में stability चाहिए set नहीं चाहिए अपने को life set करना आप लोगों को पात साल दस साल लग जाएंगे काम करते करते तब आप लोगों की life set होगी जीवन में खुद का घर बनाना बहुत समय लेता है खुद की गाड़ी लेना बहुत समय लेता है हाँ यह है कि आप लोगों को ब बहुत कम interest rate पे loans मिल सकते हैं आप लोगों को government में होने की वज़े से जो nationalized bank से वह बहुत easy processes के साथ loan देने को तैयार होंगी interest rate भी थोड़ा कम होता जाएगा आप लोगों को बहुत सारे benefits railways की तरफ से भी मिलेंगे हर साल जैसे आप लोगों को एक चीज बताऊं हर साल 18,000 रुपीज दिये जाते वह आप लोगों के railways वाले आप लोगों को provide करते हैं आप लोगों के दिवाली के gift के तौर पे तो यह चोटी-चोटी चीजें हैं आपन लोगों को motivate भी करती है पर आप लोगों को यह सब चीजों को side में रखके preparation करना है क्योंकि अपना goal है select होक ना कि salary देखके job लेना अगर salary देखके job लेनी होती तो फिर IS तो कुछ देखते ही नहीं फिर समझ माया सो बच्चा लोग motivate होई है पर गलत चीज से motivate नहीं होई है समझ माया आप लोगों को इस चीज से थोड़ा आईडिया होगा बच्चा विद इस कुछ announcement से आप लोगों के लिए अने कैडमी ने आप लोगों के लिए आप लोगों के लाउंच कर दिया है था पावर प्रिप टेस सीरीज जनरल अवेरनेस जनरल इंटेलिजेंस और रिजनिंग ज and you can enroll for the SSJ subscription using my code VYDIFIFTY description में दीगे link का 24 months ka subscription आप लोग enroll कर सकते है गने 12 months ka subscription at 5999 and 6 months ka subscription at 4999 RRBJ का subscription भी आप लोग enroll कर सकते हो RRBJ 12 months ka subscription at 4500 sir 6 months ka subscription at 3300 and 3 months ka subscription at 2475 175 is this clear बचे एन आप लोगों के लिए NTPC का जीत बेच हम लोग अल्रडी लॉंच कर चुके जिसमें अमित विजय सर ने स्टार्ट कर दिया जनल आवेरनेस परमोच सर ने स्टार्ट कर दिया जनल इंटलिजिएंस और मैंने स्टार्ट कर दिया आप लोगों के लिए पॉर्ट अमित विजय सर ने स्टार्ट कर दिया है मेटल कटिंग और आप लोगों के लिए यह वीडियो थोड़ा मोटिवेटिंग भी रहेगा और आप लोगों को गलत चीजों से ब्रमित नहीं होने देगा समझ मेरा अल्टिमेट गोल जीवन का हमेशा रहता है कि आप लोगोंको सच्चाई से में सामना दरहूं ौक बहुत लोग जो